देल में रहने के लिए सजा सुनाई गई ये तब हो पाया जब गुजरात के मुख्य मंत्री नरेंदर मोदी जी थे ब्लास्ट होने के बाद सारी अजंसीज का ये कहना था कि मुख्य मंत्री उस समय के मुख्य मंत्री नरेंदर मोदी जी घटना स्थल पर ना जाए लेकिन मोदी जी घटना स्थल पर भी गए पुलिस कमिशनर के दफ्तर भी गए घायलों को देखने अस्पताल भी गए और यहीं पर रुके ही नहीं आतंक वाद की कमर तोड़ने के लिए मोदी जी की महीम लगातार चलती रही SIT का गठन हुआ मात्र 19 दिनों के अंदर आतंक वादियों के खिलाफ कारवाई की गई पकड़ा गया केस सॉल्व हुआ और उसके लिए जो कुछ भी करना था सबूत पहुंचाने तक आतंक वादियों को पकड़ने तक मोदी जी की सरकार ने उस समय भी काम किया आज भी आतंक वाद को जड़ से मिटाने के लिए मोदी जी की सरकार वचन वद है प्रयासरत है और मैं कहना चाहता हूँ इसमेर सिम्मी हो इंडियन मजाहुदीन हो इनकी कमर तोड़ने का काम किया है तो ने पनिरिंदर मोदी जी ने के लिए उन आतंक वादी हमलों में भी सीरियल ब्लास्ट में भी अजनसीस की रिपोर्ट उस समय की भी है कि उस समय के गुजरात के मुख्यमंदरी करने की प्लैनिंग भी थे सभाल ये आता हूं कि एहम्दाबादी हमले के तार्स समाजवादी पार्टी से जुड़े हैं और जिन उन्चास लोगों के खिलाव यह बात आई है उनमें से जो एक मास्टर माइंड की मैं अगर बात करूँ यह ऐसे हैं मुहम्मद सैफ पुत्र शाबाद एहमद मिस्टर समाजवादी पार्टी नेता यह मिस्टर समाजवादी पार्टी नेता कौन है अखिलेश जी की बोलतीन पर बंद क्यों है यह जो चित्र में आपके सामने मिस्टर समाजवादी पार्टी नेता के रख रहा हूं यह उस समय के समाजवादी पार्टी के मुख्य मंत्री अनके उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री अखिलेश यादव जी पीछे आप देख सकते हैं उत्रप्रदेश सरकार का चिन नजर आ रहा होगा क्या इस मिस्टर समाजवादी पार्टी नेता को उस समय के मुख्य मंत्री अखिलेश यादव जी ने बिर्यानी खाने के लिए बुलाया थे जिनका बेटा मास्टर माइंड और धमाकों में शामिल होने का नाम आया है क्या इस पर अखिलेश यादव जी चुप्पी तोड़ेंगे आज हम गड़ को आंतकवादियों का गड़ बनाने का काम जिन लोगों ने किया है क्या उस पर समाजवादी पार्टी अपनी चुप्पी तोड़ेगी इनको पुलिस पर भरोसा नहीं है एटीएस पर भरोसा नहीं है लेकिन आतंकवादियों को सेलक्षन देरे में पूरी ताकत लगा देते हैं मैं तो कहूंगा आतंकियों से करे प्यार, जिन्ना के कसीदें, गाए हजार, यूपी पुलस पर करे वार, समाजवादी है तुष्टी करण के यार ये तुष्टी करण की राजनिती के कारण ही गुंडे, माफिय, अतंकियों को बल मिलता रहा समाजवादी पार्टी की सरकार में पिछले पांच वर्षों में कमर तोड़ने का काम उत्तर परदेश में योगी जी न क्या है अपराधियों की गुंडों की माफियों की आपने भाशा देखी होगी अखिलेशी की ए पुलिस वालों, ए पुलिस वालों क्यासे बोला क्या और ATS और पुलिस पर प्रशंचिन खड़े किये और उनकी जांच पर भी प्रशंचिन खड़ा करते हैं मैं तो दो बातें आपके सामने और रखना चाहता हूँ कि अखिलेश ने ठाना है, आतंकियों को बचाना है ये कब ठान लिया था? 2012 के उत्तर प्रदेश के चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी के मैनफेस्टों में सीधे सीधे लिखा था और सीधे जो लिखा था, वो क्या लिखा था? कि मुस्लिम युवाओं के खिलाब आतंकवादी जो चार्जिस हैं आतंकवाद के उसको वापिस लेके 2012 में समाजवादी पार्टी के मैनफेस्टों में कहा गया और 2013 में सत्ता में आने के बाद अखिलेशी ने लेकिन उससे पहले क्या का मैं एक बार आपको पढ़के बता दू 2012 के मैनफेस्टों में समाजवादी पार्टी देश की पहली ऐसी पार्टी थी को पुलिटिकल पार्टी की जिसने मैनिफेस्टों में वायदा किया था कि मुस्लिम इवाओं को टेरर चार्ज को छोड़ दिया जाएगा वापिस लेने की बात कही थी और क्या कहा था कि जिन लोगों ने ये चार्जिस लगाएं ऐसे पुलिस वालों के खिलाफ सप्पा की सरकार कारवाई करेगी यानि कि पुलिस वालों के खिलाफ कारवाई और आधंक वाद को बढ़ावा देने को छुट्टी देने के बात अखिलेशी उस समय करते थे और जैसे सत्ता में आए 2013 में चार्जिस ड्रॉप कर दिये कोट चले गए जांच नहीं कि अखिलेशी की सरकार ने सीधा कोट में जाके चार्जिस ड्रॉप करने की बात कहीं कोट ने उसका संख्यान लिया कोट ने संख्यान लिया और क्या कहा कोट ने कि आज अतंकियों को छोड़ दोगे तो क्या कल उनको पद्मभूशन दोगे और मैं उनका आपका जो जाद साहिब ने कहा मैं आपको उसका पढ़के सुना देता हूँ जो बैंच था जस्टिस आरके अगरबाज जी को और जस्टिस आरेसर मौर्या जी कहा आई लाइक टो कोट अगोट टोड़ें यह विड्रॉइं केसिज अगेंस देम तुमारो विल्यू गिव देम पदमभूशन आयान कोट यह उस समय के डबल बैंच ने कहा जज्जिस ने कहा यह अपने आप में अखिलेश यादवजी पर समाजवादी पार्टी पर बड़ा प्रशन चिन खड़ा करता है यह कौन लोग हैं जिनोंने लखनव में बनारस में अयोध्या में रामपूर में बम धमाके किये उनके खिलाव मुस्लिम युगकों के आतंकी जो चार जीज्जिस ने को वापिस लेने के बात उस समय अखिलेश यादवजी ने कही और करने का काम भी किया यह तो भला हो कोट ने उसका संध्यान लिया यह यात्रा यहीं नहीं रुपती मैं और आज जब चुनाव आयोध्या में जमीन लेकर देंगे बनारस में जमीन लेकर देंगे पांच घर खरीद के देंगे मुँ में राम बगल में आतंकी यह खिलेश यादवजी की सोच है तुष्टिकरन की राजनिती का एक और उधारन आपके सामने देखने को मिलता है और यह तो जवानों की शाहदत पर सवाल उठाते हैं ATS और पुलिस पर सवाल उठाते हैं और आतंकियों को घर पर बयानी खाने बुलाते हैं उनके समर्थकों को बुलाते हैं मैंने फोटो भी आपको दिखाई क्या हाल है इसलिए तो मोदी जी कहते हैं लाज टोपी मतलब रेड अलर्ट यह लाज टोपी रेड अलर्ट है और इससे बड़ा अलर्ट उत्तर परदेश के लिए और क्या होगा चुनाब के समय उत्तर परदेश की जनता को यह तै करना होगा और यह निर्ड़े भी करना है कि यह समाज बाती नहीं समाज विरोधी है अगर आप अगले भी उधारन देखेंगे तो उसमें भी सपाश तोर पर आपको नज़र आएगा केवल अकेले अखिलेश यादव जने आजम खान हो अब वो आजम हो ऐसे इनके बड़े नेता सब पुलिस वाले शहादत उनके घर पे नहीं गए जनको आतंक वाती होने के आरोप में पकड़ा गया उनके घर पर उन लोगों के परिवारों से मिलने गए ये आतंक वातियों को उनके परिवारों को सरक्षन देने का काम सपा करती है भाजपा जीरो टॉलरेंस की नीती के साथ चलती है यही नहीं मोधी जी ने आतंक वात के खिलाब जीरो टॉलरेंस को देश के अंदर दो किया ही मुख्यमंत्री रहते हुए भी परधान मंत्री बन कर भी मुख्यमंत्री थे तो एमदाबाद के बं ब्लास्ट सीरियल ब्लास्ट के खिलाब कारवाई की 26 गयरक का हमला हुआ तो मुंबई जाकर स्वए वहां पर भी गए और जब प्रधान मंत्री बने तो दुनिया भर के निताओं के साथ आतंक वात के खिलाब जीरो टॉलरेंस की निती को मोदी जी ने आगे बढ़ाया है और आगे बढ़ाएंगे पिछले साथ वर्षों में देखिए सैंकडो आतंक वादियों को मार किराया आतंक वादी हमलों को यहाँ पर अंजाम नहीं देने दिया है यह भाजबा का जीरो टॉलरेंस आतंक वाद के खिलाफ है अगर आप मैं लंबा इस पर नहीं जाना चाहता लेकिन एक के बाद दूसरे उधारन देखेंगे सब लंबी सूची आपके सामने आती है कैसे समाजवादी पार्टी ने और कॉंग्रेस ने भी बाटला हाउस गांड तो आप भूले नहीं होंगे मोहनचन शर्मा जी, इंस्पेक्टर मोहनचन शर्मा जी की शाहतत पर सब पर कॉंग्रेस ने प्रशंचिन खढ़ा किया था और कॉंग्रेस के दिगज नेताओं ने कहा था कि सोनिया जी उन गुनेकारों के घुरों पर जाकर फूट फूट कर रोई थी लेकिन सोनिया जी राहूल कांदी जी के पास शहीद मुहंचन शर्मा जी के घर जाने का समय नहीं था ना अखिलेश जी के पास था निनके बाकी निताओं के पास था ऐसे कई प्रूफ आपके सामने हैं जहां रामपुर के CRPF केम पर अटैक करने के जहां पर साथ CRPF के हमारे जवान शहीद होगे थे उसमें भी अखिलेश यादर जीने उनके केसों को वापिस करने की बात कहीं जो लोग उसमें इन्वाल थे इसी तरह से ही समाजवादी पार्टी के उपर आरोप और कई ऐसे लेख लिखेगे कि सिम्मी के उपर बैंड नहीं लगाने के लिए